इस गुजरात के गैंग को गद्दी से उतार के और गुजरात भेज देने का संदेश इस सारण की धरती से, सोनपुर के धरती से हम लोग देने के लिए संकल्प है।
जब जब देश इस तरह की संकट में आई है तो ये सारण की धरती देश को दिशा और राह दिखाई है।
भाजपा पूरे बिहार में एक भी टिकट देने का काम नहीं किया है, अपमानित काम करने का काम किया है, बेइज्जत करने का काम किया है और यह अपमान का बदला पूरे बिहार का एक एक कुशवाहा वोट से लेता है। पूरे बिहार में कुशवाहा का एक एक वोट महागठबंधन के थैली में जा रही है।
और जो लोग कहते थे 400 पार, अब वो जोड़ रहे हैं कि सरकारों बना पाएंगे कि नहीं बना पाएंगे।
चार सौ पार के मतलब होता है उसको पलट दीजिए, डबल जीरो फोर, वो फोर हो गया वो अर्थी उठाने के लिए, सिर्फ चार आदमी उनको अर्थी उठा के गंगा जी पार कर देगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती और इस वक्त हम सारण लोकसभा क्षेत्र के कुशवाहा चौक और बाकरपुर में हैं और यहाँ अभी-अभी यहाँ से कुछ दूरी पर tejashwi yadav की एक सभा खत्म हुई है और उस सभा से जो है सब नेता लोग लौट कर आ रहे हैं। रास्ते में मुलाकात हमारी हुई है। आप देखिए श्रवण कुशवाहा जो नवादा से जो है उम्मीदवार थे RJD के, इसके अलावा RJD के तमाम नेता और विधायक यहाँ पे मौजूद हैं, कार्यकर्ता मौजूद हैं। तो काफ़ी जो है खुशी की लहर है यहाँ, लोगों में उत्साह है रोहिणी आचार्य को लेकर के और रोहिणी आचार्य को जिताने में जो है कुशवाहा समाज के लोग भी बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। आज दिन भर हमने कुशवाहा बहुल इलाके में रिपोर्टिंग की है। हम बात करते हैं यहाँ मौजूद नेताओं से। सर, आपसे शुरुआत करते हैं, क्या स्थिति है मौजूदा, आप लोग रोहिणी आचार्य की जीत को लेकर कितना आश्वस्त हैं?
देखिए, हम लोग पूरे ही अस्वस्थ है, बल्कि बिहार, पूरे बिहार और देश को इस सोनपुर की धरती से संदेश देना चाहते हैं कि वो पूरे देश को मोदी से छुटकारा के लिए सोनपुर के लोग, सारण के लोग लड़ रहे हैं। जिस तरह से देश को उन्होंने बर्बाद किया है, जिस तरह से हम लोगों के पिछड़ों दलितों के सारे लोगों का हकमारी हुआ है, जिस तरह से संविधान को तहस नहस किया है, तो मैं यहाँ का एमएलए भी हूँ, इस सोनपुर का एमएलए मैं ही हूँ। तो हम लोग ये प्रयास कर रहे हैं कि ये जो है हमारे जो उम्मीदवार हैं डॉक्टर रोहिणी आचार्य, ये इनका जीत तो शानदार हो ही, लेकिन देश में बदलाव का एक संदेश जाए और हम लोग नरेंद्र मोदी को उतार करके संविधान बचाने की जो हमारी लड़ाई है, हक हकूक बचाने की लड़ाई है, देश का कल कारखाना बेच दिया, देश का खजाना लूटवा दिया, लूट लिया गुजरात का गैंग, तो इस गुजरात के गैंग को गद्दी से उतार के और गुजरात भेज देने का संदेश इस सारण की धरती से, सोनपुर के धरती से हम लोग देने के लिए संकल्प है, संकल्पित हैं और हम लोग काम कर रहे हैं। हमारे साथ हमारे सभी साथी हैं, सब लोग युद्ध स्तर पर लगे हैं और हमारे बीच हमारे पार्टी के उम्मीदवार भी रहे हैं, पार्टी के नेता श्रवण कुशवाहा, ये आए हैं, कुशवाहा चौक देख रहे हैं आप सामने है, तो इसका मतलब कि हम लोग तमाम सभी लोगों का समर्थन मिल रहा है और सामाजिक न्याय की शक्ति जो हमारी लोगों को बांट करके जो बरगला कर कुर्सी पर बैठी थी सामंतवादी शक्ति शक्ति उसको हटाने है।
ये ये बताएं सर, ये बताएं सर कि जो रूढ़ी जी हैं यहाँ के bjp के जो प्रत्याशी हैं, एनडीए के प्रत्याशी हैं, बहुत हाई फाई प्रत्याशी माने जाते हैं और खुद भी पायलट हैं तो हवा में उड़ते हैं लोग।
हवा में उड़ते रहते हैं, धरती पर आते नहीं हैं। पहली बार उनको धरती का एहसास हो रहा है कि जब हमारी उम्मीदवार इस प्रचंड गर्मी में भी महिला होकर के आज जब पूरे खाक छान रही है, सड़कों पर दौड़ रही है, तो उनको भी सड़क पर आना पड़ा है। लेकिन जनता उनको कह रहा है कि सड़क पर नहीं, हवा में ही रहो।
जी जी जी। हमारे साथ श्रवण कुशवाहा जी भी हैं। श्रवण कुशवाहा RJD के उम्मीदवार नवादा संसदीय क्षेत्र से। और श्रवण जी के बारे में बताऊं, मुंगेर में भी हमारी मुलाकात हुई थी सर, और यहाँ भी इत्तेफाक से मुलाकात हो रही है इनसे। सर ये बताइए कि इस बार कहा जा रहा है, खास करके कहा जा रहा है कि बिहार में एक नया समीकरण का निर्माण हुआ है और उस समीकरण में कुशवाहा समुदाय के लोग जो है बिहार की फिजा को बदलने में अहम भूमिका निभा रहे हैं।
बिल्कुल निभाएगी और पूरे बिहार निभा भी रही है। आप सभी लोग जानते हैं, अभी हम हाजीपुर से आ रहे हैं और सारण की धरती पर यहाँ रोहिणी आचार्य जी चुनाव लड़ रही है और यह रोहिणी आचार्य जी हैं जो हर माता पिता को अंदर आत्मा में लगता है कि रोहिणी आचार्य ऐसे पुत्री घर में पैदा हो ताकि अपने माता पिता के लिए जान निछावर कर सके, सभी लोग जानते हैं।
जी जी।
और आज जिस चौक पे हम हैं, यहाँ कुशवाहा चौक है और यहाँ ही नहीं पूरे बिहार में कुशवाहा का एक एक वोट महागठबंधन के थैली में जा रही है। जहाँ भी महागठबंधन के उम्मीदवार हैं एक एक वोट उनके थैली में जा रही है और rashtriya janata dal एवं महागठबंधन के सभी उम्मीदवार चुनाव जीतेंगे। चूँकि आप देखिए पूरे बिहार में सात टिकट सिर्फ कुशवाहा का देने का काम किया है महागठबंधन के परिवार। और अशोक महतो की पत्नी कुमारी अनीता देवी जी भी मुंगेर से चुनाव लड़ी हैं और वो अभी चुनाव जीत रही हैं। तो स्वाभाविक तौर पर है कि हमारा वोट, हमारा समाज का वोट, हमारा जमात का वोट, चाहे वो किसी जाति पार्टी से हो, वो सभी लोग का वोट rashtriya janata dal में जा रहा है। चूँकि भाजपा पूरे बिहार में एक भी टिकट देने का काम नहीं किया है, अपमानित काम करने का काम किया है, बेइज्जत करने का काम किया है और यह अपमान का बदला पूरे बिहार का एक एक कुशवाहा वोट से ले लेगा।
जी जी जी। चार फेज का चुनाव हो चुका है, पांचवें फेज का चुनाव होना है। कहा जा रहा है कि जैसे जैसे जो है चुनाव आगे बढ़ता जा रहा है, आप लोग की स्थिति मजबूत होती जा रही है। क्या क्या सच्चाई है इसमें?
देखिए, पूरे बिहार की जनता ये मान मान लिया है, ठान लिया है कि मोदी सरकार से इस बार बदला लेके रहेगा। जो बर्बाद करने का काम किया है, आज जाति उन्माद फैलाने का काम किया है, इस बार पूरे बिहार की जनता मुंह तोड़ जवाब देगी।
जी जी जी। हमारे साथ उत्पल बल्लभ जी हैं। उत्पल बल्लभ जी RJD के एक बहुत ही मजबूत सिपाही हैं और जहां भी RJD संकट में होती है वहां मौजूद होते हैं। ये बताइए कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक तरफा लड़ाई है इस बार, जो सारण लोकसभा क्षेत्र है यहाँ पे लालू जी ने बहुत सारा काम किया है, क्या आपको लग रहा है मौजूदा चुनाव को लेकर के?
देखिए, जब जब देश इस तरह की संकट में आई है तो ये सारण की धरती देश को दिशा और राह दिखाई है। ये सारण ही है जो सिताब दियारा से देश संकट में आई है तो देश को बचाई है। उस धरती पे खड़ा है योगेश जी, ये भूलना नहीं चाहिए। और देश बिल्कुल उस दौराहे पे खड़ी है कि देश के लोगों को निर्णय लेना पड़ेगा उस समय का। पहली बात। दूसरी बात कि जब बिहार में चुनाव आई तो दो योद्धा और चार फेज का पहला फेज जो है उसमें से दो योद्धा अभय कुशवाहा और श्रवण कुशवाहा ने जो बयार बनाया, उसके बाद आप सब देख रहे होंगे कि बयार किस तरह से चल रहा है। और जो लोग कहते थे 400 पार, अब वो जोड़ रहे हैं कि सरकारों बना पाएंगे कि नहीं बना पाएंगे। पत्रकारिता में है आप, यह बात आपको समझ में आ रही होगी। और यह चुनाव सरकार बनाम जनता है, ये भी मैं बता दूं, यह पब्लिक डायरेक्ट लड़ रही है चुनाव।
जी जी। हम्म, हम्म।
जी योगेश जी, मैं सब जगह बिहार जा रहा हूँ, मैं देखा हूँ,
ये बताएं कि रोहिणी हम्म, हम्म,
पार्टी के काम को लेकर के मैं गया हूँ, सभी जगह गया हूँ, सारण में भी हूँ, और यही मैं देखा हूँ कि ये जनता चुनाव लड़ रही है इस बार।
जनता चुनाव लड़ रही है। ये बताएं, यहाँ से डॉक्टर rohaniacharya उम्मीदवार हैं और उनके जो विरोधी हैं वो रूडी जी हैं, राजीव प्रताप रूडी जी। रूडी जी के बारे में हम अभी दिन भर घूम रहे थे तो लोग यही कहते हैं कि जनता से हाथ मिलाते हैं, उसके बाद वो अपने हाथ को सैनिटाइज करते हैं, लेकिन 10 सालों से वो चुनाव जीतते रहे हैं, सांसद हैं यहाँ के और इस बार भी मैदान में हैं। तो क्या लग रहा है कि मतलब इस बार आप लोग तो मतलब आगे बढ़ेंगे या मतलब एक बार फिर?
देखिए, ये इत्तेफाक है कि 10 साल से वो सांसद हैं और यहाँ के लोग वोटर कहते हैं कि उनसे मिलने के लिए प्लेन पे चढ़ना पड़ेगा और प्लेन की टिकट उतनी सस्ता नहीं है कि सब लोग प्लेन पे चढ़ के रूडी जी से मिल सकें। तो वोट लेने के लिए हो सके वो ज़मीन पर आ गए होंगे, जैसा कि विधायक जी भी बता रहे हैं हमारे, लेकिन फिर वोट के बाद उनसे प्लेन से मिलना पड़ेगा, ये भी जानते हैं। और संकट के समय इंसानियत के नाते जो जहां था कोरोना के समय में, जिसके पास जो संसाधन था वैसे संसाधन के साथ में खड़ा थे। और यहाँ सरकारी पैसे के एम्बुलेंस के साथ में क्या हुआ है ये अखबार में हम पटना में पढ़े हैं तो यहाँ के लोग बढ़िया से जानते होंगे। ये अमानवीय भी हैं जो तो ये सारी बात है, उनके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे, उनके नेता के बारे में भी कुछ कहना नहीं है, दस साल से कैसे ठग रहे हैं, अब वो छोड़ दीजिए। ये जनता लड़ाई लड़ रही है, ये मैं कह रही हूँ।
ये ज, ज, जनता मुझे बताई है कि यहाँ एंबुलेंस में खंभा मिलता है और बोतल भी मिलता है। अब किस तरह का बोतल और खंभा होता है मैं नहीं जानता। आ, आप कहाँ से हैं?
हम भैया पत्रकार महोदय, हम लोग दिघवारा प्रखंड नगर पंचायत सोनपुर सोनपुर विधानसभा के हम लोग कार्यकर्ता हैं।
हम्म हम्म
और मोदी जी जो हैं कि बोलते हैं कि 400 पार तो 400 पार का मतलब होता है उसको पलट दीजिए।
हम्म
डबल ज़ीरो फोर, वो फोर हो गया, वो अर्थी उठाने के लिए। सिर्फ़ चार आदमी उनको अर्थी उठा के गंगा जी पार कर देगा।
सीधे गंगा जी भेज देंगे।
जी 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 जी।
तो विकसित भारत कौन बनाएगा?
विकसित भारत हमारे कांग्रेस बनाएगी, महागठबंधन बनाएगी।
हम्म हम्म मतलब
हमारे लालू जी इतना कर दिए हैं पूरे पूरे देश में, पूरे भारत में वैसा नेता कोई है जो बता दे कि हाँ हम laluyadav हैं।
हम्म हम बिहार की जनता को बता दें कि सचमुच सारण में laluyadav ने ऐतिहासिक काम किया है। यहाँ दो दो रेल के कारखाने हैं, रेल के पहिया का कारखाना यहीं यहाँ से कुछ किलोमीटर की दूरी पर बेला में है और दूसरा मढ़ौरा में रेल इंजन का कारखाना है। और जनता यहाँ की लालू मैं है और जिन्हें वोट नहीं देना है, जो बरगलाने की कोशिश करते हैं, यानी कि RJD को वोट नहीं दे करके bjp के समर्थक हैं, वो भी laluyadav के काम को नहीं नकारते हैं। तो ये स्थिति है सारण संसदीय क्षेत्र की।